हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका Safal 2.0 में। मैं देवेंद्र आपका फिर से स्वागत करता हूं इस बैच में, और मैं आपको यहां पर पढ़ा रहा हूं Economics, जो कि हमारे cuet 2024 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, सब्जेक्ट हो जाता है, क्योंकि ये डोमेन सब्जेक्ट है, है ना। तो अगर आपका सपना है किसी भी इंडिया के सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जाने का, वहां से ग्रेजुएशन करने का, तो आपके लिए ये बैच बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ के सारे आपके जो क्लासेस है फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। यहाँ पर आपको मिलती है डीपीपी, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो अब तक हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझ लिया है क्लास इलेवेंथ का जो टॉपिक जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो भी, और फिर हमने शुरू किया था यहाँ पर अपना मैक्रो Economics. बहुत अच्छे से लास्ट क्लास में समझ लिया था हमने। हमने समझा था क्या होता है कॉन्सेप्ट Economics का, क्यों हम पढ़ते हैं यहाँ पर Economics के लिए। और उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर जानने की कोशिश की क्या है मैक्रो Economics, क्यों इसको आज के डेट में बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है माइक्रो Economics के अलावा, ठीक है, और क्या इसका सिग्निफिकेंस है हमारे पढ़ाई के लिए और हमारे किसी भी इकोनॉमी के लिए या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। बहुत अच्छे से समझ लिया था। और आज यहाँ पर हम लोग बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट national income के, जो कि आपका फंडामेंटल या फिर आपका बेस क्लियर करेंगे, जहां से आपके बहुत सारे सवाल आपको देखने को मिलेंगे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने बहुत अच्छे से समझा था कि किस तरह के क्वेश्चंस हमारे एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं, क्या पैटर्न रहता है उसका। तो आपको बेसिक्स और फंडामेंटल्स भी बहुत अच्छे से समझने चाहिए, ताकि अगर कोई क्वेश्चन वहां से पूछ लिया जाए तो आप कभी भी उसको मिस ना करें, ठीक है। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए यहाँ पर हम लोग national income को तो पढ़ेंगे, लेकिन उसके साथ साथ हम पढ़ेंगे क्या होता है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। बहुत अच्छे से यहाँ पर पूछा गया सवाल है आपके लास्ट एग्जामिनेशन में, देख लीजिएगा लास्ट वाला वीडियो। उसके बाद हम लोग समझेंगे यहाँ पर टाइप्स ऑफ सर्कुलर फ्लो, ठीक है, सर्कुलर फ्लो कितने प्रकार का होता है, कितने तरह का होता है। देन हम लोग यहाँ पर समझेंगे basic aggregates of national income, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आगे बढ़ने से पहले जरा समझते हैं सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या होता है, है ना। क्यों? क्योंकि अगर आप सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम को नहीं समझ पाओगे तो फिर आप कभी भी national income के अलग-अलग मेथड्स या फिर Aggregates को फाइंड आउट करने का जो मेथड होता है या जो टेक्निक होती है उसको कभी समझ नहीं पाओगे, ठीक है। तो थियरी को बाद में पढ़ेंगे, पहले समझते हैं कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल के जरिए। देखो, अगर आप अपने घर से बाहर निकलो, ठीक है, मार्केट पहुंचो, या आप अपने गांव में जहां पर आप रह रहे हो, एक बहुत छोटी सी जगह देखो जहां पर आपका एक गांव है, वहां पर बहुत बड़ा एक खेत है आपका, है ना, बहुत बड़ा आपका खेत है। तो अब उस खेत के मालिक कौन होंगे? उस गांव में रहने वाले लोग होंगे, ठीक है। बहुत बड़ा सा खेत है और उस खेत के मालिक यानी कि ओनर्स कौन है? उस गांव में रहने वाले लोग, है ना। तो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या हो गए आपके जो लोग गांव में रह रहे हैं और उनका जो लैंड है। उसके बाद वो जो कुछ भी काम करेंगे उस खेत में, वहां से कुछ उनको क्या मिलेगा, प्रोडक्शन मिलेगा, ठीक है, अरे बात समझ। और उसके अलावा वहां से जो कुछ भी आएगा वो उसको ही कंज्यूम कर लेंगे या कंजम्पशन कर लेंगे, ठीक है। तो चीजों को समझने की जरा कोशिश करना कि एक गांव है, उसमें बहुत बड़ा सा एक खेत है और उस खेत में क्या होता है, गेहूं की उपज यानी कि गेहूं का प्रोडक्शन किया जाता है। तो कुछ लोग तो ऐसे होंगे वहां पर जो उस खेत में मजदूरी करने जाएंगे, आ रही बात समझ। दूसरा, एक या दो व्यक्ति या दो पर्सन वहां पर उस खेत के मालिक होंगे, ओनर्स होंगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। तो जो खेत का मालिक है वो ओनर हो गया, है ना, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन का। उसके अलावा जो वहां पर मजदूरी करने जाएंगे, जो अपनी फैक्टर सर्विसेज या लेबर सर्विसेज देंगे उस खेत के लिए या उस वीट के प्रोडक्शन के लिए, वो भी क्या हो गए, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन हो गए। कोई दिक्कत यहां तक नहीं होनी चाहिए। अब जो कुछ भी उस खेत में प्रोड्यूस हुआ वो कंजम्पशन प्रोसेस के लिए यूज किया जाएगा, बांटा जाएगा उन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बीच में। जैसे कुछ तो गेहूं जो प्रोड्यूसर है यानी कि जो ओनर है खेत का वो ले जाएगा अपने घर पे, और कुछ जो प्रोड्यूस है वो उन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को बांट दिया जाएगा, दे दिया जाएगा जिन्होंने अपनी फैक्टर सर्विसेज या फिर वहां पर मजदूरी की थी। अरे वो समझ। तो जितना भी प्रोडक्शन हुआ वो घूम फिर के किसके पास आ गया, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के पास में आ गया, ठीक है। तो यही आपका कहलाता है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम हमारी national income में या फिर किसी भी इकोनॉमी में, ठीक है। तो इसको बहुत सिंप्लीफिकेशन के जरिए हम लोग यहाँ पर समझेंगे, बहुत सिंप्लीफाइड फॉर्म में समझेंगे। चलिए समझते हैं क्या होता है। तो ये एक साइकिल होती है, ठीक है। क्या होती है, एक साइकिल होती है जनरेशन ऑफ इनकम की, ठीक है। पहली बात, जैसा मैंने बोला कि आपके खेत में जो प्रोडक्शन हुआ वो फिर से किसके पास पहुंच गया, वो पहुंच गया आपका यहाँ पर फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के पास में, ठीक है। In the production process, production process में एक cycle of generation of income को क्या कहते हैं, सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम कहते हैं, ठीक है। यहां पर क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है आपका फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बीच में, ठीक है। क्या, किसका, जो भी फाइनल प्रोड्यूस होगा गुड्स एंड सर्विसेज का उसका, ठीक है। कोई दिक्कत यहां तक नहीं होगी, ठीक है। It's circular flow from household to firms. अब जैसे क्या है कि मैंने बोला कि जो आपके गांव के लोग हैं वो क्या हो गए, हाउस होल्ड हो गए, और जो उस खेत का मालिक है वो क्या हो गया, फर्म हो गया, ठीक है। वहां पर खेत क्या हो गई, फर्म हो गई, वहां पर वो अपनी फैक्टर सर्विसेज दे रहे हैं, ठीक है, मेहनत कर रहे हैं और वहां पर प्रोडक्शन में हेल्प की जा रही है।
ठीक है, in the form of consumption, ठीक है, in the form of consumption expenditure, ठीक है। अब यहाँ पर जो भी पैसा मिला है, जो भी पैसा मिला है किसके लिए, उन मजदूरों के लिए जिन्होंने काम किया था उस खेत में, ठीक है। अब या तो उन्हें सीधे तौर पर क्या दिया जाए, गेहूँ ही उनको दे दिया जाए कि आप इस गेहूँ को रख लीजिए, ठीक है, इससे अपना काम चलाइए, अपना पेट भरिए। या फिर क्या होगा, जो खेत का मालिक है वो क्या करेगा, उनको पैसा पेमेंट करेगा। क्या करेगा, उनको पैसा पेमेंट करेगा और उस पैसे से ही वो उस गेहूँ को खरीद लेंगे जो कि उस खेत में प्रोड्यूस किया गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। तो यहाँ पर एक ऐसी साइकिल है ये जिसमें आपके तीन बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट आपको देखने चाहिए, ठीक है। सबसे पहला क्या है कि जो खेत है उसमें प्रोड्यूस किया गया क्या, वीट। क्या प्रोड्यूस किया गया, वीट का प्रोडक्शन किया गया, और उस वीट को प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है, उस वीट को प्रोड्यूस करने के लिए क्या किया गया बताइए, फैक्टर सर्विसेज दी गई। क्या दी गई, फैक्टर सर्विसेज दी गई, ठीक है। और बदले में उन लोगों को क्या मिला, जो मजदूर थे उनको मिला यहाँ पर पैसा। क्या मिला यहाँ पर, पैसा, ठीक है। तो डिस्पोजिज ऑफ इनकम, ठीक है, क्या मिला यहाँ पर, इनकम हुई। जो लोगों ने यहाँ पर काम किया खेतों में उनको क्या हुई, इनकम हुई, और उसी पैसे को वो क्या करेंगे, वो यहाँ पर आपका खत्म कर देंगे, ठीक है। क्या कर देंगे, खत्म कर देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका डिस्पोजिशन, मतलब क्या हुआ कि जो पैसा उनको मिला है, ठीक है, यहाँ से फर्म से पैसा किसकी तरफ आया, ठीक है, जो फर्म्स हैं वहाँ से पैसा किसकी तरफ आया है, हाउस होल्ड की तरफ आया है। किसकी तरफ आया है, हाउस होल्ड की तरफ आया है। और वही पैसा जो है वो किसकी तरफ चला गया, वो यहाँ पर हाउस होल्ड से किसकी तरफ चला गया, जो प्रोडक्शन किया है किसमें, फर्म में, ठीक है, किसमें किया है, फर्म में। तो ये आपके तीन इंपॉर्टेंट स्टेजेस होते हैं या फिर फेजेस होते हैं सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में, ठीक है। क्या, सबसे पहला तो कि प्रोडक्शन हो रहा है गुड्स एंड सर्विसेज का, जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है उनको पैसा मिल रहा है, वो जो भी कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं इन गुड्स एंड सर्विसेज के प्रोडक्शन के लिए, है ना। और फिर उसी इनकम को क्या कर रहे हैं, वो यूज कर रहे हैं उन गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए जो कि इस फर्म में प्रोड्यूस की गई थी। आई होप आपको इतनी बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। क्या होता है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के फेजेस। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं रियल फ्लो क्या होता है, वास्तविक प्रवाह क्या होता है। तो वास्तविक प्रवाह यहाँ पर होता है जब कभी भी, जब कभी भी आपका यहाँ पर फ्लो ऑफ फैक्टर सर्विसेज होता है फ्रॉम हाउस होल्ड टू फर्म्स, ठीक है। जब कभी भी हम सर्विसेज देते हैं, कौन सी? फैक्टर सर्विसेज, यानी कि मजदूरी करते हैं किसमें? फर्म्स में, हम जैसे हाउस होल्ड लोग, ठीक है। और उसके बदले में क्या होता है आपका, यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है। और वो किसको दिया जाएगा? वो यहाँ पर प्रोडक्शन किया गया है जो हाउस होल्ड सेक्टर है उसके लिए, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है हमारा रियल फ्लो, ठीक है। क्या कहलाता है ये? रियल फ्लो कहलाता है। बहुत अच्छे से आपको यहाँ पर ध्यान में ये बात रखनी है। चलिए समझते हैं इसके लिए एक डायग्राम से, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक आपका फर्म्स है, ठीक है, दूसरा आपका हाउस होल्ड है, ठीक है, दूसरा क्या है आपका हाउस होल्ड सेक्टर है, ठीक है, एक आपका हाउस होल्ड है और दूसरा क्या है, फर्म्स है। अब देखो यहाँ क्या हो रहा है, हाउस होल्ड सेक्टर जो है वो यहाँ पर क्या दे रहा है, फैक्टर सर्विसेज, ठीक है, क्या दे रहा है, फैक्टर सर्विसेज दे रहा है, किसके लिए, फर्म्स के लिए। और फर्म्स बदले में क्या प्रोडक्शन कर रही हैं, गुड्स एंड सर्विसेज, ठीक है, फर्म्स बदले में क्या प्रोडक्शन कर रही हैं, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रही हैं, जिससे कि जो भी नीड्स हैं इन हाउस होल्ड सेक्टर की वो क्या हो जाए, पूरी हो जाए, ठीक है। आ रही बस समझ आपको? तो ये आपका एग्जामिनेशन में पूछा गया था, आपका सीबीएसई, ठीक है, जो लास्ट ईयर एग्जामिनेशन हुआ था वहां पर ये आपका डायग्राम पूछा गया था कि which of the following diagrams is true for the real flow of income, ठीक है। तो ये क्या होता है कि जब कभी भी जो हाउस होल्ड सेक्टर है वो अपनी फैक्टर सर्विसेज देता है किसके लिए, फर्म्स के लिए, और फर्म्स बदले में गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोडक्शन करते हैं जिससे कि हाउस होल्ड की नीड्स को पूरा किया जा सके, उसे क्या बोलते हैं हम लोग, रियल फ्लो बोलते हैं, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर प्रोडक्शन हो रहा है वो पूरा का पूरा हाउस होल्ड के द्वारा कंजम्पशन कर लिया जा रहा है, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, रियल फ्लो बोलेंगे। अगली बात करते हैं हम लोग मनी फ्लो क्या होता है, ठीक है। अब देखो यार यहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट हम लोग को फिर से समझना पड़ेगा, ठीक है। ये हमारा क्या है, फर्म्स है, ये क्या है हमारा, फर्म्स है, और दूसरा सेक्टर जो हमारा है वो है क्या है, हाउस होल्ड, ठीक है। तो एक सेक्टर हमारा हाउस होल्ड है और दूसरा क्या है हमारा, फर्म्स। अब इन दोनों के बीच में फिर से क्या होगा, अब मनी का ट्रांसफर होगा। क्या होगा, ये मनी का ट्रांसफर होगा। देखिए कैसे होगा, तो <clears throat> जितना भी जो फर्म्स हैं, ठीक है, फर्म्स क्या करेंगे भाई, फैक्टर पेमेंट करेंगे। मतलब जो लोग यहाँ पर नौकरी करने आए थे इन फर्म्स में, ठीक है, उन्होंने क्या दिया, यहाँ पर अपनी सर्विसेज दी और बदले में फर्म्स ने क्या दिया, उसको पैसा दिया, ठीक है। तो वो क्या कहलाता है आपका फैक्टर पेमेंट। अब इस रुपए का करेंगे क्या, अब इस रुपए का क्या होगा, तो यही जो हाउस होल्ड सेक्टर है वो क्या करेगा, जो भी रुपया उनके लिए यहाँ पर मिला है वो क्या करेंगे, यहाँ पर कंजम्पशन कर लेंगे, ठीक है। क्या कर लेंगे, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कर लेंगे, ठीक है। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर यहाँ पर हो जाएगा। अब ये पैसा जो है वो किसके पास पहुंच जाएगा, ये पहुंचेगा आपका यहाँ पर फिर से फर्म्स के पास में, ठीक है। तो ये नेवर एंडिंग प्रोसेस है, ये कभी भी खत्म नहीं होता, ठीक है, कभी भी खत्म नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर मनी फ्लो क्यों बोला जाता है, क्योंकि यहाँ पर पैसा जो है उसका यहाँ पर फ्लो हो रहा है, ठीक है। रियल फ्लो में क्या हो रहा था कि यहाँ पर हम लोग फैक्टर सर्विसेज दे रहे थे और बदले में क्या मिल रहा था, गुड्स एंड सर्विसेज मिल रहा था, जो कि हमने फर्म्स ने, जो कि हमारे फर्म्स ने प्रोड्यूस किए हैं, ठीक है। तो मनी फ्लो में आपको याद रखना है कि यहाँ पर मनी फ्लो होता है, ठीक है। Money flow refers to the flow of factor payments, ठीक है। फ्लो ऑफ फैक्टर पेमेंट्स, ये फैक्टर पेमेंट से मतलब क्या है, यहाँ पर ये बात की जा रही है किसकी, यहाँ बात की जा रही है इनकम की, ठीक है। जो इनकम है, ठीक है, इनकम टू हाउस होल्ड सेक्टर, ठीक है। तो जो भी काम किया जाता है उसके बदले में क्या मिलता है इनको, इनकम मिलती है, इसलिए किसको क्या बोलते हैं, फैक्टर पेमेंट्स बोलते हैं, ठीक है। From firms to household, ठीक है, from firms to household ये आपकी इनकम जाएगी, आपको यहाँ पर इतनी बात अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। अब ये जाते क्यों है, जाती इसलिए है क्योंकि यहाँ पर फैक्टर सर्विसेज दी हैं किसने, हाउस होल्ड सेक्टर ने, ठीक है। और बदले में क्या हो रहा है आपका, यहाँ पर फ्लो ऑफ कंजम्पशन भी हो रहा है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, जो मैंने अभी बताया कि यहाँ से फैक्टर पेमेंट हुआ, पैसा आया और इसी पैसे को यहाँ पर खर्च किया गया फर्म्स के जो भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनको खरीदने के लिए, ठीक है। तो घूम फिर के पैसा क्या हुआ, यहाँ पर फिर से फर्म के पास चला गया। फर्म क्या करेगी, फिर से प्रोडक्शन करेगी, प्रोडक्शन करने के लिए हायरिंग की जाएगी किसकी, फैक्टर सर्विसेज की, और फिर उसके बाद गुड्स एंड सर्विसेज को यहाँ भेजा जाएगा हाउस होल्ड सेक्टर के लिए, ठीक है। तो ये साइकिल जो है वो आपका इस तरह से पूरी कंप्लीट होती है और ये हमेशा चलती रहती है। और कभी भी अगर ये आपका छूट गया या इसमें कोई भी एक स्टेज खत्म हो गई, कोई भी एक कंपोनेंट खत्म हो गया, तो फिर आपकी जो पूरी इकोनॉमी है वो क्या हो जाएगी, क्रैश हो जाएगी, ठीक है। अब हमारी जो एनसीईआरटी है वो कहती है circular flow in simple economy, ठीक है। Circular flow in simple economy क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको समझना होगा कि सिंपल इकोनॉमी क्या होता है, ठीक है। तो सिंपल इकोनॉमी वो कॉन्सेप्ट है जहां पर आपको याद रखना है कि दो ही सेक्टर प्रेजेंट होते हैं इकोनॉमी में, ठीक है। सिंपल इकोनॉमी में क्या होता है, दो ही सेक्टर प्रेजेंट होते हैं आपके इकोनॉमी में, वो कौन कौन से हैं, एक आपका हाउस होल्ड सेक्टर है, ठीक है, हाउस होल्ड एंड फर्म्स, ठीक है। हम्म, यहाँ पर किसी तरह का कोई गवर्नमेंट नहीं होती है और यहाँ पर किसी तरह का कोई टैक्सेशन नहीं होता है, ठीक है। तो सिंपल इकोनॉमी में आपको कुछ चीज़ें जो हैं बहुत अच्छे से यहाँ पर समझनी चाहिए कि सिंपल इकोनॉमी आप कैसे कहोगे, ठीक है। Simple economy consist of only two sectors, ठीक है, consist of only two sectors, ठीक है। इसमें केवल कितने सेक्टर होते हैं? दो होते हैं। बहुत अच्छे से आपको समझना चाहिए कौन कौन से दो होते हैं वो भी समझ लेते हैं। सबसे पहला है आपका हाउस होल्ड, ठीक है, सबसे पहला क्या है आपका हाउस होल्ड, ठीक है, और दूसरा कौन सा है? तो दूसरा आप यहाँ पर लिखोगे, यहाँ पर होगा क्या? फर्म्स, ठीक है, दूसरा क्या होगा आपका? फर्म्स, ठीक है। तीसरी इकोनॉमी में तीसरा बात क्या होगा, यहाँ पर एब्सेंस होगा किसका? एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट, यहाँ पर किसी तरह की कोई भी सरकार काम नहीं कर रही होगी, ठीक है। सरकार का क्या होगा यहाँ पर? एब्सेंस होगा, ठीक है, किसी तरह का कोई भी टैक्सेशन नहीं होगा, ठीक है, सरकार जो होगी वो सरकारी नहीं है तो किसी तरह का कोई टैक्सेशन भी नहीं होगा, ठीक है। और अगली बात आपको याद रखनी है, no savings in the economy, ठीक है। जो लोग जो हैं वो जो भी इनकम अर्न करते हैं वो सारा का सारा क्या कर देते हैं, खर्च कर देते हैं, वो कहीं भी कोई सेविंग नहीं करते हैं, ठीक है। अब देखो ये सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में हमने समझना है कि कैसे वर्क करती है इकोनॉमी। सिंपल इकोनॉमी आपको समझ में आ गई, ये भी क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के लिए, ठीक है, कि सिंपल इकोनॉमी क्या होता है। तो simple economy consist of two sectors, one is firms and other one is household. यहाँ पर जब सरकारी नहीं है तो किसी तरह का कोई टैक्स नहीं लिया जाएगा, मतलब what ever people earn, ठीक है, जो कुछ भी वो अर्न करेंगे वो सबका सब आपका disposable income होगी, मतलब वो सबका सब खर्च किया जाएगा, उसमें कुछ भी कहीं भी कोई लीकेज नहीं होगा। दूसरी बात, यहाँ पर सरकार नहीं है और जो लोग हैं वो आपका सेविंग भी नहीं करते, मतलब जितना कमाते हैं वो पूरा का पूरा खर्च भी कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई। अगली बात समझते हैं। अब जो हाउस होल्ड सेक्टर है, ठीक है, जो हाउस होल्ड सेक्टर है उसको चाहिए काम करने के लिए। क्यों? क्योंकि उसको जिंदा रहना है, उसको लिविंग अर्न करनी है, इनकम अर्न करनी है। तो वो क्या करेगा, वो यहाँ पर कुछ ना कुछ काम करेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अगर उसके पास, हाउस होल्ड के पास जमीन है, ठीक है, तो उसमें क्या करेगा, वो फसल का प्रोडक्शन करेगा, फसल बोएगा। अगर चाहे तो वो उसमें अपनी नई इंडस्ट्री भी लगा सकता है, ठीक है। तो वन ऑफ द फैक्टर्स क्या हो गए, वो हो गए आपके यहाँ पर लैंड।
दूसरा, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इनके, जिनके पास लैंड नहीं है, वो क्या करेंगे, दूसरे के लैंड में जाकर अपनी सर्विसेज देंगे, ठीक है, वहाँ पर वो लेबर देंगे, ठीक है, तो वो क्या हो गया, लेबर हो गया, उनको क्या मिलेगा, वेजेस मिलेगा। फिर कुछ लोग ऐसे होंगे यहाँ पर हमारी इकोनॉमी में जिनके पास पैसा बहुत होगा, लेकिन वो उस पैसे को यूज नहीं कर पा रहे होंगे, तो वो किसी दूसरे पर्सन को देंगे कि भाई ये मेरा पैसा है, आप ले लीजिए और आप इसका यूज कर लीजिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होगी। और एक पर्सन ऐसा भी हो सकता है जो क्या करे, जो बहुत ज्यादा रिस्क लेने वाला हो, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। क्या बोलते हैं यहाँ पर, एंटरप्रेन्योर कहते हैं, ठीक है। कैसे, वो लैंड लेगा किराए पर या फिर उसमें बिल्डिंग खड़ी करेगा या बिल्डिंग रेंट पर लेगा, ठीक है, बहुत सारे मजदूरों को बुलाएगा, मशीनरी इकट्ठा करेगा और उसके बाद प्रोडक्शन शुरू करेगा। और सब सामान इकट्ठा करने के बाद जब प्रोडक्शन शुरू हुआ तो फिर उस प्रोड्यूस को मार्केट में बेचा जाएगा और वहाँ से जो प्रॉफिट आएगा, ठीक है, जो भी आएगा उससे क्या होगा, जो भी फैक्टर सर्विसेज यहाँ पर ली थी वो यहाँ पर उनको उनका कंट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग डिस्ट्रीब्यूशन कर देगा और जो बच जाएगा वो क्या होगा, उस एंटरप्रेन्योर का क्या फायदा यानी कि प्रॉफिट रहेगा, ठीक है। तो हम कुछ चीज लिख लेते हैं जरा फटाफट। सबसे पहली तो चीज है कि आपके फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होते हैं, ठीक है, ताकि आपको चीजें अच्छे से याद रहें, ठीक है। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, ठीक है, कितने होते हैं, फोर होते हैं। कितने होते हैं, फोर। फटाफट बताएँगे जरा। सबसे पहला है लैंड, ठीक है, तो लैंड का हम लोग यूटिलाइजेशन करते हैं तो बदले में क्या देते हैं, रेंट देते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पर होता है लेबर, ठीक है, लेबर की हम लोग सर्विसेज हायर करते हैं और उसके कंट्रीब्यूशन के लिए हम लोग क्या देते हैं यहाँ पर, वेजेस देते हैं, ठीक है। तीसरी चीज हम क्या लेते हैं यहाँ पर, कैपिटल या मशीनरी लेते हैं, है ना, तो यहाँ पर हम उसके बदले में क्या देते हैं बताइए, इंटरेस्ट। हम्म, चौथी चीज जो हमारा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है वो क्या है हमारा, एंटरप्रेन्योर, ठीक है, क्या है, एंटरप्रेन्योर। और एंटरप्रेन्योर क्या है, ये एक ऐसा पर्सन जो कि मार्केट में रिस्क लेना जानता है, ठीक है, वो सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को अरेंज करता है जिससे कि प्रोडक्शन प्रोसेस शुरू हो सके और उसके बाद जो भी रेवेन्यू आएगा उनको इन सब में बांट दिया जाएगा in the form of rent, wages, interest, और जो बच जाएगा वो एंटरप्रेन्योर का क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। चलो समझते हैं।
तो यहाँ पर जो हाउस होल्ड सेक्टर है उसने क्या दिए, अपने फैक्टर सर्विसेज दिए, किसके फॉर्म में, लैंड, ठीक है, कैपिटल, लेबर और एंटरप्राइजेस के फॉर्म में, ठीक है। किसको दिए, फर्म्स को दिए। और फर्म्स ने बदले में क्या किया, फर्म्स ने बदले में यहाँ पर प्रोडक्शन किया गुड्स एंड सर्विसेज का। अब ये गुड्स एंड सर्विसेज किसके लिए प्रोड्यूस किए गए भाई, इस हाउस होल्ड सेक्टर के लिए तो प्रोड्यूस किए गए। जो मजदूर है उसके लिए यहाँ पर कुछ ना कुछ खाने का सामान जो भी बनाया हो, यानी कि जो आपका ओनर्स हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के, वही क्या है, इन गुड्स एंड सर्विसेज के कंजम्पशन के लिए भी बने हैं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो क्या होता है कि यहाँ पर जो हमने फैक्टर सर्विसेज दी थी, बदले में फर्म्स हमें क्या देते हैं, बदले में वो हमें देते हैं पैसा, ठीक है, in the form of income, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फैक्टर पेमेंट बोलते हैं। अब ये रुपया हम क्या करेंगे इसका, हम कहीं ना कहीं तो इसको खर्च करेंगे, कहीं ना कहीं तो डिस्पोज करेंगे। तो हम लोग इसका डिस्पोजल कहाँ पर करेंगे, हम लोग इसका डिस्पोजल करेंगे, डिस्पोजल करेंगे किसके लिए, जो भी हमारे लिए गुड्स एंड सर्विसेज बनाए गए थे इस फर्म के द्वारा, उस गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमें फैक्टर पेमेंट मिला है वही हमने यहाँ पर यूज किया किसके लिए, कंजम्पशन के लिए ऑन गुड्स एंड सर्विसेज। तो घूम फिर के आप क्या देख रहे हो कि पैसा यहाँ से चला था और घूम के कहाँ आ गया, इधर ही आ गया, ठीक है। कोई दिक्कत मेरे हिसाब से अब नहीं होनी चाहिए। मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ एक बार कि जो हाउस होल्ड सेक्टर है वो अपनी फैक्टर सर्विसेज देता है फर्म्स के लिए, ठीक है, जिससे कि गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो सके, और बदले में हाउस होल्ड सेक्टर को क्या मिलता है, फैक्टर पेमेंट्स, फैक्टर पेमेंट्स यानी कि उनको इनकम होती है, और उस इनकम को फिर से वो डिस्पोज कर देते हैं फर्म्स के पास में, ताकि वो उन गुड्स एंड सर्विसेज को खरीद सकें जो फर्म्स ने प्रोड्यूस किए थे। तो ये क्या है, एक सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम है। जो पैसा यहाँ से चला था वो घूम फिर के क्या हुआ, इधर ही आ गया है, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ पर मेरे हिसाब से अब नहीं होनी चाहिए। तो जितना भी आपका जो यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ है, ठीक है, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हुआ है, वो इक्विवेलेंट होगा किसके, जो भी यहाँ पर फैक्टर सर्विसेज दी हैं उनके लिए, ठीक है। और जो भी फैक्टर पेमेंट यहाँ पर हुआ है इन लोगों के लिए, वही क्या होगा, यहाँ पर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर भी हो जाएगा इस सिंपल इकोनॉमी में। क्यों? क्योंकि यहाँ पर किसी तरह की कोई सेविंग भी नहीं की जा रही है, ठीक है। दूसरी बात, यहाँ पर जो आपका रियल फ्लो होता है, यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज का और फैक्टर सर्विसेज का, वो हमेशा इक्वल होगा मनी फ्लो का, जो कि हो रहा है किसमें, फैक्टर पेमेंट्स और कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के फॉर्म में। कहीं भी किसी तरह से आप चले जाइए, हर जगह आपकी वैल्यू जो है वो हमेशा क्या होगी, इक्वल ही आएगी। ठीक है, तो आई होप आपने बहुत अच्छे से समझ लिया होगा क्या होता है आपका सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। ठीक है, सिंपल इकोनॉमी में हमारे कोर्स में थ्री सेक्टर इकोनॉमी और फोर सेक्टर इकोनॉमी नहीं है, इसलिए इसका जिक्र यहाँ पर नहीं किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं कुछ और चीज़ों को। तो जब हमारी इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है तो उसके बाद एक समस्या आती है कि गुड्स क्या होते हैं। तो गुड्स एंड सर्विसेज वो चीज़ें होती हैं जो हमारी सेटिस्फैक्शन को पूरा करती हैं, ठीक है, जिनकी यूटिलिटी होती है और वो हमारे काम में आती हैं और हम उनको यूज़ करके अपनी जो ज़रूरतें हैं वो पूरा करते हैं। जो भी गुड्स हमारी इकोनॉमी में प्रोड्यूस होते हैं या तो वो इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं या फिर वो फाइनल गुड्स होते हैं। ठीक है, जितना भी गुड्स का प्रोडक्शन होगा आइदर वो आपका इंटरमीडिएट गुड्स होगा या फिर आपका वो फिनिश गुड्स होगा। अब फिनिश गुड्स को भी हम लोग दो कैटेगरी में बांट देते हैं, consumption goods and capital goods. ठीक है, अब ये कंज्यूमर या फिर कंजम्पशन गुड्स और कैपिटल गुड्स क्या होते हैं, इन सब की डेफिनेशन हम लोग बहुत अच्छे से अभी ये पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं क्या डिफरेंस होता है इन दोनों में। ठीक है, चलो अब एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है लोगों के लिए कि वो किस गुड्स को फाइनल गुड्स माने और किस गुड्स को इंटरमीडिएट गुड्स माने। ठीक है, तो देखो मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं, इसका कोई भी पर्टिकुलर डेफिनेशन कहीं भी किसी बुक में नहीं दिया गया है, बस आपको इतनी बात याद रखनी है कि उसका फाइनल यूज कहां पर हो रहा है या फाइनल यूज या फिर यूटिलिटी कैसे उसकी ड्राइव की गई है। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई पर्सन है चाय की पत्ती लाता है, ठीक है, अपने घर पर उसको चाय बना के पी जाता है, तो उस केस में जो टी लीव्स है वो वहां पर होंगे फाइनल गुड्स। लेकिन वही टी लीव्स को एक रेस्टोरेंट खरीदता है और वो चाय बना के दूसरे लोगों को सर्व करता है, ठीक है, तो यहां पर जो वो टी लीव्स है वो क्या हो जाएंगे, वो हो जाएंगे आपके यहाँ पर क्या, बताइए फटाफट क्या होंगे, वो इंटरमीडिएट गुड्स होंगे। और दूसरा एग्जाम्पल समझते हैं, जैसे आपने एक पेड़ उगाया अपने खेत में या फिर अपने गार्डन में और वो पेड़ बड़ा हुआ, बड़ा होने के बाद आपने क्या किया, उसको आपने काट के जला लिया, ठंडों में ताप लिया उसके लिए, ठीक है, ताकि आपकी सर्दी दूर हो सके। तो जो पेड़ है उससे जो लकड़ी आई है वो क्या हो गई आपके लिए, वो हो गई है भाई फाइनल गुड्स। क्या हो गई वो, फाइनल गुड्स हो गई, क्योंकि उसमें और कोई वैल्यू एडिशन नहीं किया गया और उसको सीधा सा ऐसा ही कंज्यूम कर लिया गया। अगली बात समझिए, उसी पेड़ को आपने कटवाया, कटवाने के बाद आपने फिर उसको यहाँ पर कन्वर्ट कर दिया फर्नीचर में, ठीक है। किसमें कन्वर्ट कर दिया? फर्नीचर में, ठीक है। तो जो फर्नीचर है वो उस समय हो जाएगा आपका फाइनल गुड्स, और जो लकड़ी आपने ली है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगी आपके यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है। तो देखिए मैं आपको बना दे रहा हूँ यहाँ पर, आप समझने की कोशिश करना कि आपने बहुत बड़ा सा एक पेड़ बनाया, ठीक है, बहुत अच्छा सा आपने एक पेड़ बनाया, हम्म, हम्म, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, ये ट्री हो गया। अब ये जो ट्री है आपका, ठीक है, इससे क्या बनवाया आपने, लकड़ी बनवा ली, ठीक है। इससे क्या बनाया आपने, लकड़ी इसकी बनवा ली, और इस लकड़ी को फाइनली आपने क्या किया है, ठीक है, ये जो लकड़ी आपकी आई है, ठीक है, ये क्या है आपका, वुड है, और इसी से ही फिर आपने क्या बनवाया है, चेयर बनवाई। मेरी ड्राइंग बहुत बेकार है, हम्म, ठीक है, ये क्या बना आपका, चेयर बना, ठीक है, ये क्या बना आपका, चेयर बना है। तो यहाँ पर जो चेयर आपने बनवाई है ये क्या है, ये आपका हो गया फाइनल गुड्स, ठीक है। क्या हो गया ये आपका फाइनल गुड्स, और उससे पहले जो कुछ भी था वो सब क्या था, वो ये था आपका इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है। क्या था ये, इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है। तो I hope आप इतनी बात तो अच्छे से समझ गए होंगे कि भाई किसको हम लोग इंटरमीडिएट गुड्स बोलेंगे और किसको हम लोग यहाँ पर फाइनल गुड्स कहेंगे, ठीक है। तो फाइनल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिनका यूज आइदर हमारे कंजम्पशन प्रोसेस के लिए किया जाता है या फिर हमारे इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए किया जाता है, ठीक है। तो उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पर, फाइनल गुड्स, ठीक है। आ रही बात समझ। अब इंटरमीडिएट गुड्स क्या होते हैं वो समझिए। इंटरमीडिएट गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि आपका यूज किए जाते हैं आइदर फॉर रीसेल और इन द प्रोडक्शन प्रोसेस, ठीक है। ऐसे गुड्स जिनका यूज किया जा रहा है रीसेल के लिए या फिर उनका प्रोडक्शन प्रोसेस में यूज किया जा रहा है, वो कभी भी आपके प्रोडक्शन बाउंड्री से बाहर नहीं निकले हैं। वो सारे के सारे क्या हैं, वो सारे के सारे हैं आपके यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल समझिए, गेहूँ है, हमने प्रोडक्शन किया अपने खेत में, प्रोडक्शन करने के बाद हमने उसको उबाला और गेहूँ को खा गए, वो क्या हो गया हमारा फाइनल गुड्स हो गया हमारे लिए। लेकिन उसी गेहूँ को पहले पीसा गया, पीसने के बाद उसका फिर मैदा बनाया गया, ठीक है, फ्लोर से क्या बना, मैदा फ्लोर बना, और उसके बाद उसका ब्रेड बना, ब्रेड से फिर उसको सैंडविच में कन्वर्ट किया गया। तो जो आपका सैंडविच है वो क्या है, आपका फाइनल गुड्स है, क्योंकि अब हम उसको फाइनली कंज्यूम कर सकते हैं। और इससे पहले जो कुछ भी वो आपका प्रोसेसिंग हुई है वीट की, वो सब क्या है, आपके इंटरमीडिएट गुड्स हैं। तो जो आपका फाइनल गुड्स होते हैं उसमें आपकी वैल्यू ऐड होती है आपके रॉ मटेरियल्स की या फिर इंटरमीडिएट गुड्स की। इसीलिए कभी भी हम इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को कंसीडर नहीं करते National Income में, हम हमेशा वैल्यू कंसीडर करते हैं फाइनल गुड्स की। क्यों? क्योंकि वो उसमें ऑलरेडी वैल्यू जो है वो सारी के सारी इंक्लूडेड होती है जो हमने प्रोसेसिंग यहाँ पर की है रॉ मटेरियल्स की। I hope आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब देखो ये आपके एग्जामिनेशन में, ठीक है, अगर आप बोर्ड में पढ़ाई कर रहे हैं तो तीन से चार मार्क्स का आपका डिफरेंस आ जाता है कि भाई बताइए फाइनल गुड्स और इंटरमीडिएट गुड्स में डिफरेंस क्या होता है, ठीक है। तो बहुत अच्छे से आपको समझना है, फाइनल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिनका यूज किया जाता है आइदर फॉर द कंजम्पशन और फॉर द इन्वेस्टमेंट, ठीक है। जिनका यूज कंजम्पशन या फिर इन्वेस्टमेंट में किया जाता है उसे क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं यहाँ पर फाइनल गुड्स, ठीक है। और कोई भी ऐसा गुड्स जिनका यूज किया जाता है, ठीक है, या पर्पस के लिए और या फिर आपका कुछ और प्रोडक्शन करने के लिए या कुछ और बनाने के लिए, उसे क्या बोलते हैं यहाँ पर, उसे बोल देते हैं हम लोग यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है। नेचर कैसा होता है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है ये आपके नेशनल और डोमेस्टिक इनकम में इंक्लूड किए जाते हैं, ठीक है, included in national and domestic income. वहीं अगर हम बात करें इंटरमीडिएट गुड्स की, तो इनको यहाँ पर National Income में शामिल नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि अभी ये प्रोडक्शन बाउंड्री के अंदर हैं और जब ये प्रोडक्शन बाउंड्री के बाहर आ जाएँगे तब ये फाइनल गुड्स बनेंगे, तब जाकर इनकी वैल्यू को यहाँ पर ऐड किया जाएगा। और अगर हम यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड्स की वैल्यू को हर बार ऐड करते चले जाएँगे तो यहाँ पर हमारे लिए डबल काउंटिंग हो जाएगी, ठीक है। डबल काउंटिंग होगी तो हमारी जो वैल्यू है फाइनल गुड्स की वो हमेशा क्या आएगी, ज़्यादा आएगी, ठीक है। यहाँ पर आपको याद रखना है ये आपके हमेशा रेडी फॉर यूज होते हैं, ठीक है, फॉर फाइनल यूजर्स। इसमें किसी तरह का कोई वैल्यू एडिशन नहीं होता, ठीक है, यहाँ पर कोई भी वैल्यू एडिशन नहीं होता है, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड्स की, तो आपको याद रखना है हर स्टेज में आपका वैल्यू एडिशन होगा इंटरमीडिएट गुड्स के। जैसे आपने देखा था गेहूँ के केस में, गेहूँ से क्या बना फ्लोर, फ्लोर से क्या बना मैदा, मैदा से क्या बना, मैदा से बना आपका ब्रेड, और ब्रेड से क्या बना सैंडविच, ठीक है।
तो they are not ready for use होते हैं, ठीक है। इसमें कुछ और वैल्यू एडिशन होगा और उसके बाद फिर जाकर वो आपका फाइनल गुड्स में कन्वर्ट होंगे, ठीक है। आगे बात करते हैं, they have cross the production boundary, ठीक है। ये जो है आपके क्रॉस कर चुके हैं प्रोडक्शन बाउंड्री को, मतलब जो आपकी फर्म है जहाँ पर ये प्रोडक्शन हो रहा था उस प्रोडक्शन लाइन से, असेंबली लाइन से बाहर आ चुके हैं। अब ये कस्टमर के पास या फिर फाइनल या फिर एंड यूजर के पास पहुँच चुके हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पर आपको याद रखना है they are still within the production boundary, मतलब वो अभी भी अपनी जो असेंबली लाइन है उसके अंदर ही हैं, वहाँ से वो बाहर नहीं निकले हैं। I hope आपको इतनी बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो जो मिल्क परचेज बाय कंजम हाउस होल्ड है, मतलब जो मिल्क परचेज किया गया है किसके द्वारा, हाउस होल्ड के द्वारा, अभी वो उसको खीर बना के खाएगा या फिर चाय में डाल के पिएगा, लेकिन वही दूध जो है वो आपका किसी भी स्वीट्स की शॉप ने खरीदा है और उसके बाद वो क्या करेंगे, इसको प्रोसेस करेंगे, रसमलाई बनाएँगे, इसकी काजू कतली बनवाएँगे, तो वो क्या हो गया, वो हो गया यहाँ पर इंटरमीडिएट गुड्स, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी मिल्क यहाँ पर यूज किया जाता है, परचेज किया गया है रिसेल के लिए, ठीक है, एक फैक्ट्री में, या फिर उसको किसी अदर फॉर्म में प्रोसेस किया जाएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, इंटरमीडिएट गुड्स। I hope इतनी बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो फटाफट इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको फ्यूचर में अच्छे से याद रहे कि भाई क्या होता है आपका ये डिफरेंस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इन्हीं चीजों को हिंदी में बताने की कोशिश की है, तो मैंने अभी जो आपको बताया उसको हिंदी में मैंने बताने के लिए यहाँ पर एक स्लाइड ऐड की है। आगे बढ़ते हैं। अब आता है भाई कंजम्पशन गुड्स किसे कहते हैं, ठीक है। कंजम्पशन गुड्स किसे कहते हैं? तो कंजम्पशन गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि हमारे एंड यूजर के लिए बने होते हैं, रिटेल यूजर के लिए बने होते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग, कंज्यूमर गुड्स कहते हैं, ठीक है। अब कुछ गुड्स ऐसे होते हैं फाइनल गुड्स में जो कि आपके ना तो हमारे द्वारा यूज किए जाते हैं, ठीक है, ना ही वो इंटरमीडिएट गुड्स होते हैं, बल्कि उनका यूज किया जाता है किसी दूसरे प्रोडक्शन प्रोसेस में। फॉर एग्जाम्पल सुनिएगा ध्यान से, जो चक्की है जिसमें आटा पीसा जाएगा, गेहूँ को पीसा जाएगा, वो तो फाइनल गुड्स है ना, उसमें कोई वैल्यू एडिशन नहीं किया गया। क्या हम उसका यूज कर रहे हैं खुद अपने आप? भाई हमें तो आटा चाहिए ना, हम आटे का यूज कर रहे हैं, लेकिन हमारे पास चक्की भी तो होनी चाहिए जिससे हम वो आटा पीसेंगे, है ना। तो वो क्या है, वो फाइनल गुड्स है। वो चक्की क्या है, वो फाइनल गुड्स है, उसमें कोई वैल्यू एडिशन नहीं किया जा रहा है, लेकिन फिर भी वो हमारे काम में नहीं आ रही है, ठीक है। हमारे काम में क्या आ रहा है, हमारे काम में आ रहा है उससे जो आटा बनाया गया है वो।
रोटी बनाने के लिए, ठीक है। तो डिफरेंस समझिएगा, वो जो चक्की है वो क्या है, कैपिटल गुड्स है। वो जो चक्की है वो क्या है, वो आपका कैपिटल गुड्स है। लेकिन जो आटा जिसका हमने यहाँ पर कंजम्पशन करना है रोटी बनाने के लिए, वो क्या है, वो हमारा कंज्यूमर गुड्स है। क्या है हमारा, कंज्यूमर गुड्स है, ठीक है, याद रखिएगा। कंज्यूमर गुड्स या फिर consumption goods refers to those goods which satisfy the human wants, ठीक है, जो हमारी सेटिस्फेक्शन के लिए बनाए गए होते हैं, जिससे हमें कुछ ना कुछ यूटिलिटी मिलती है, उसे क्या बोलेंगे हम लोग, कंज्यूमर गुड्स बोलेंगे, ठीक है। जैसे ब्रेड हो गया, बटर हो गया, शर्ट हो गए, पेन हो गए, पेंसिल हो गए, ये सब क्या है, ये सब हमारे यहाँ पर हो गए आएँगे क्या बताइए, कंज्यूमर गुड्स। अब एक बात और अच्छे समझना, एक कार है जिसका यूज हम कर रहे हैं अपने ऑफिस जाने के लिए, है ना, लेकिन वही कार या उसके जैसी कार एक और यूज की जा रही है एक कंपनी के द्वारा मार्केटिंग पर्पस के लिए। समझिएगा बात के लिए, जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे न्यूज चैनल्स हैं जो अपने न्यूज रिपोर्टर्स को कार में बिठा के भेजते हैं, ठीक है, न्यूज रिपोर्टिंग करने के लिए। तो वो उनकी खुद की पर्सनल कार तो नहीं है ना, उसका यूज किया जा रहा है न्यूज की रिपोर्टिंग करने के लिए। तो जो कार वहाँ पर यूज की गई, ठीक है, उस करस्पॉन्डेंट ने यूज की, वो क्या है, वो कैपिटल गुड्स हो जाएगी। और कार जो हमने अपने लिए यूज की वो क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी हमारी कंजम्पशन गुड्स, ठीक है। ऐसे ही जो रेफ्रिजरेटर है जो यूज किया गया किसी स्वीट्स के शॉप में, ताकि स्वीट्स को लंबे टाइम तक यहाँ पर फ्रेश रखा जा सके, वो क्या हो गया, कैपिटल गुड्स हो गया। और वही फ्रिज हमने अपने घर में लगाया हुआ है, वो क्या हो गया, हमारा कंजम्पशन गुड्स हो गया। कोई दिक्कत अब मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए, मैंने बहुत क्लैरिटी में आपको बता दिया। तो डिपेंड करेगा भाई कि वो चीज़ जो है वो कैसे किस पर्पस के लिए यूज़ की जा रही है, उसके बाद ही हम डिसाइड करेंगे कि वो कैपिटल गुड्स है या फिर कंजम्पशन गुड्स है। तो जो कंजम्पशन गुड्स हैं वो आपके फर्दर अलग-अलग कैटेगरी में बांट दिए जाते हैं। तो सबसे पहला आता है आपका ड्यूरेबल गुड्स, ठीक है। अब ये ड्यूरेबल गुड्स क्या होते हैं भाई? ड्यूरेबल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि जिनकी लाइफ होती है, ठीक है, उन्हें बहुत लंबे टाइम तक हम अपने घरों में यूज करते हैं, ठीक है, और उससे हमारी सेटिस्फेक्शन भी पूरी होती है। फॉर एग्जाम्पल टीवी है, रेफ्रिजरेटर है, गीजर है, ठीक है, आरओ है, ये क्या है, ये सब हमारे ड्यूरेबल्स हैं, क्योंकि यहाँ पर हम उनको एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ टाइम तक यूज कर सकते हैं, ठीक है, उनका बार-बार हम लोग यहाँ पर यूज करेंगे। जैसे आपके घर में मिक्सर है, ग्राइंडर है, ठीक है, ऐसा नहीं कि आपने एक बार मसाला पीसा है, आपने एक बार जूस निकाला और उसके बाद उसको फेंक दिया, हम्म, या फिर एक महीने बाद आपने उसको चेंज कर दिया, ऐसा तो नहीं होता ना। आप उसका यूज करते हो तीन चार पांच दस साल तक, ठीक है, तो वो क्या हो गए, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स हो गए।
कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आप समझते हैं सेमी ड्यूरेबल गुड्स क्या होते हैं। सेमी ड्यूरेबल गुड्स क्या होते हैं? जिनको हम लोग लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम तक यूज कर सकते हैं, ठीक है। Goods which can be used, can be used for a limited period of time, ठीक है। जैसे, जैसे हमारे जो कपड़े हैं, क्रॉकरी है, शूज है, हम लोग एक साल अभी लिए ना, मान लीजिए जूते लिए, हमने एक साल पहने जूते और उसके बाद उसको फेंक दिया, लेकिन हम इनको दस साल तो यूज नहीं करने जा रहे हैं ना, हम इनको पांच साल तो यूज नहीं करने जा रहे हैं ना। ये क्या होंगे? ये हमारे थोड़े समय बाद खराब हो जाएंगे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सेमी ड्यूरेबल। मतलब इनको बहुत लंबे टाइम तक हम लोग यूज भी नहीं कर सकते और उसके साथ साथ हम इनको एक बार यूज करके फेंक भी नहीं सकते। वो क्या हो गया? हमारे सेमी ड्यूरेबल गुड्स हो गए, ठीक है। अब ये नॉन ड्यूरेबल गुड्स क्या होते हैं? Goods which are used up in a single act, ठीक है, जिनका यूज हम लोग करते हैं सिंगल एक्ट में, मतलब एक ही बार हम उनका यूज करते हैं, उसको क्या बोलते हैं? यहाँ पर बोलते हैं हम लोग नॉन ड्यूरेबल गुड्स। जैसे, जैसे हमारा चावल, आटा, दालें, ब्रेड, बटर, ये सब क्या है? ये सब हमारे हैं नॉन ड्यूरेबल गुड्स। अभी कुछ चीजें ऐसी भी होती हैं जो कि हमारे गुड्स की कैटेगरी में नहीं आती, वो इंटेंजिबल होती हैं, हम उनको आंखों से छू देख नहीं सकते, हाथों से छू नहीं सकते, ठीक है। तो वो क्या होते हैं? वो हमारे यहाँ पर होते हैं सर्विसेज, ठीक है। क्या होते हैं वो? सर्विसेज। सर्विसेज क्या होते हैं? नॉन मटेरियल गुड्स होते हैं जो हमारी वांट्स को डायरेक्टली सेटिस्फाई करते हैं। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, आप ये क्वांटिफाई नहीं कर सकते कि भाई मैं आज पांच किलो पढ़ के आया, आज मैंने ना दस मीटर पढ़ाई करी, आज मैंने तो भाई पांच किलोमीटर पढ़ लिया, अब नहीं पढ़ूंगा, मैं थक गया, आज मैंने पांच किलोमीटर पढ़ाई करी है, ऐसा तो नहीं बोल सकते ना। तो ये क्या है? ये है हमारी सर्विसेज। आप डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपसे पाँच सौ रुपये लेता है कंसल्टेंसी फीस और आपको एक पर्चा पकड़ा देता है, कहता है भाई ये वाला टेस्ट करा लेना मार्केट में जाके और ये वाला जो है ना दवाई आपको लेना है, ठीक है। आप तो गए थे दवाई लेने के लिए और उसने क्या किया, उसने सिर्फ और सिर्फ आपको एक बड़ा सा पर्चा एकदम बना के दे दिया, कहना ये जाओ भाई पैथोलॉजी लैब पर, यहां से जाके क्या लेना है आपको, सैंपल देना है और वहां से रिपोर्ट लानी है। पांच सौ रुपये तो चले गए ना आपके, उसने आपको कुछ दिया भाई, सिर्फ और सिर्फ पर्चा दिया, थोड़ी देर आपको बिठा के रखा, बताया भाई ये आपको दिक्कत है, आप ये टेस्ट करा लीजिए। तो ये क्या है? ये आपके हैं सर्विसेज, जहां पर आपके लिए बदले में कुछ नहीं मिला, ठीक है, बदले में देखा जाए तो कुछ भी नहीं मिला है, टेंजिबल जिसको आप छू के महसूस कर सको, नहीं भाई आज तो मैंने पांच सौ रुपए की डॉक्टर साहब ने सलाह दी है, ऐसा आप नहीं बोल सकते, ठीक है। तो ये क्या हो गया, सर्विसेज हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं कैपिटल गुड्स क्या होते हैं। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि आपका कभी भी डायरेक्टली एंड यूजर के लिए बात करें तो उसके लिए कभी यूज में नहीं आते, बल्कि वो हेल्प करते हैं प्रोडक्शन प्रोसेस में, ठीक है। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि आपकी हेल्प करते हैं प्रोडक्शन प्रोसेस में, उसे क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं यहाँ पर कैपिटल गुड्स, ठीक है। जैसे, जैसे हो गया आपका प्लांट एंड मशीनरी हो गया, है ना, वो क्या हो गया, कैपिटल गुड्स। अब एक मोबाइल को मैन्युफैक्चर करने की जो मशीन है वो डायरेक्टली एंड यूजर के काम में तो नहीं आ रही, लेकिन उससे वहाँ पर मोबाइल को मैन्युफैक्चर किया जा रहा है। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था चक्की का, चक्की जो है वो हमारे काम में नहीं आ रही है डायरेक्टली, बल्कि वो काम कर रही है फ्लोर को प्रोसेस करने में या वीट को प्रोसेस करने में, ठीक है। तो वो क्या हो गया आपकी, वो हो गए यहाँ पर कैपिटल गुड्स, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से। अब देखो यार, अंतर समझो, डिफरेंस समझो क्या होता है, ठीक है। तो कंजम्पशन गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि हमारे सेटिस्फाई करते हैं ह्यूमन वांट्स को, उन्हें क्या बोलते हैं हम लोग, capital goods, sorry consumption goods कहते हैं। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि हमारी वांट्स को डायरेक्टली सेटिस्फाई नहीं करते, ठीक है, बल्कि वो आपका हेल्प करते हैं प्रोडक्शन प्रोसेस में, ठीक है। इससे हमारी जो कैपेसिटी है वो फ्यूचर में इंक्रीज होती है। जैसे मान लीजिए कि हम पहले चक्की से, हाथ वाली चक्की से आटा पीस रहे थे, गेहूँ पीस रहे थे, अभी क्या हुआ, हमने मशीन लगवा ली, तो मशीन से क्या हुआ कि अब हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी क्या हो गई है, बढ़ गई है। अरे बस समझ। लेकिन अगर किसी भी इकोनॉमी में आपका प्रोडक्शन होता है कंजम्पशन गुड्स का, तो यहाँ से किसी तरह का कोई भी आपको फ्यूचर में इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिलेगा प्रोडक्शन कैपेसिटी में, ठीक है। इसीलिए किसी भी इकोनॉमी को आगे ग्रो करने के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उसमें कंज्यूमर गुड्स यानी कि कंजम्पशन गुड्स और आपका कैपिटल गुड्स दोनों का प्रोडक्शन होना चाहिए, ठीक है, जिससे कि फ्यूचर में हमारी प्रोडक्शन कैपेसिटी भी इंक्रीज हो और आज की हमारी जो ह्यूमन वांट्स हैं उनका भी पूरा सेटिस्फैक्शन हो सके या हमारे जो लोग हैं उनका वेलफेयर भी हो सके, ठीक है। तो most of the consumption goods have limited expected life, ठीक है। तो ड्यूरेबल गुड्स को यहाँ पर छोड़कर बाकी किसी भी आप लोग यहाँ पर बात करें कंजम्पशन गुड्स की, उनकी लाइफ जो है बहुत कम होती है। लेकिन जब हम बात करते हैं यहाँ पर कैपिटल गुड्स की, तो यहाँ पर हमेशा उनकी एक लाइफ होती है, ठीक है, जो कि हमेशा एक साल से ज़्यादा के लिए आपको देखने को मिलेगी। और इसीलिए यहाँ पर जो भी जो भी क्या होगा, बियर एंड टीयर लॉस होगा, उस बियर एंड टीयर लॉस को हम लोग चार्ज करेंगे कैपिटल गुड्स के वैल्यू से। मतलब अगर हमने इस साल कोई मशीनरी खरीदी है और अगर हम अगले साल उसका बुक वैल्यू फाइंड आउट करें, sorry market value find out करें, तो हम क्या करेंगे, हम उसमें से जो भी उसमें वेयर एंड टीयर लॉस हुआ है, जो भी उसकी टेक्नोलॉजी में कमी आई है, उसको यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा एग्जैक्ट वैल्यू निकालने के लिए। ठीक है, चलिए तो हम लोग अब आगे बढ़ते हैं और आगे बात करते हैं Aggregates ऑफ national income. तो अभी तक आपके मन में ख्याल आ रहा होगा, एक बहुत छोटा सा सवाल आ रहा होगा कि सर हमने पिछला लेक्चर पढ़ा, वहां पर भी हमको National Income क्या होता है पता नहीं चला, आज भी हमने आधा लेक्चर देख लिया, हमें पता नहीं चला कि National Income क्या होती है। ठीक है भाई, पहुंचोगे समझ आएगा, पहले कुछ जान तो लो, जरूरी बात है, ठीक है, कि कैसे National Income को फाइंड आउट करते हैं। तो अभी हम लोग यहाँ पर शुरू करने जा रहे हैं Aggregates ऑफ national income, और फिर उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि वास्तव में National Income क्या होती है। चलिए आगे बात करते हैं। तो सबसे पहला जो एग्रीगेट है वो है आपका gross domestic product at market price, ठीक है। दूसरे आपका gross domestic product at factor cost GDPFC। अगला है आपका net domestic product at market price NDPMP, और उसके बाद है आपका net domestic product at factor cost, जिसको हम लोग बोलते हैं एनडीपीएफसी और डोमेस्टिक इनकम। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके एग्जाम के लिए ये डोमेस्टिक इनकम का फॉर्मूला, अच्छे से याद रखिएगा कि net domestic product at factor cost को ही हम लोग क्या बोलते हैं, डोमेस्टिक इनकम कहते हैं। ठीक है, घरेलू इनकम या घरेलू उत्पाद कहा जाता है इस एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट के लिए। अगली बात करते हैं gross national product at market price GNPMP। अगला है gross national product at factor cost, फिर उसके बाद हम बात करेंगे net national product at market price, और आखिर में हम लोग बात करेंगे net national product at factor cost, जिसको हम लोग वो जानते हैं एनएनपीएफसी या फिर National Income के नाम से। ठीक है, तो ये हमारे आठ Aggregates होते हैं, और भी बना सकते हो आप इनको, ठीक है, अलग-अलग कुछ ना कुछ एडिशन करके, लेकिन ये आठ आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद करना। इनके फॉर्मूले को आपको ड्राइव करना आना चाहिए, ठीक है, क्या माइनस करें क्या ऐड करें, ये आपको अगर नहीं आया तो समझ लीजिए फिर आप कभी भी Aggregates को कैलकुलेट नहीं कर पाओगे, और आपका एग्जाम में अगर कोई यहाँ पर क्वेश्चन आया तो आप उसको कभी भी ठीक से अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे। ठीक है, बहुत अच्छे से समझिएगा क्या होता है। चलो, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं भाई जीडीपी एट मार्केट प्राइस क्या होता है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जीडीपी एमपी क्या होता है। तो देखो, एक बात को समझो कि हमारे जो खेत हैं हमारे गांव में, जो हमने शुरुआत में बात की थी, वहां से हमने गेहूं का प्रोडक्शन किया तो ये क्या हुआ, ये हमारी इनकम हो गई, है ना भाई। जितना भी हमारे खेत में प्रोडक्शन हुआ है वो हमारी क्या हो गई, इनकम हो गई। हम उसको बेच के ही क्या करेंगे, हम उसको बेच के ही इनकम को यहाँ पर लाएंगे अपने घर में। वैसे ही अगर मैं इंडिया के, पूरे इंडिया के सभी खेतों में जितना भी फूड ग्रेन्स का प्रोडक्शन हुआ है उसको ऐड कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा ना कि मेरे इंडिया में कितना प्रोडक्शन हुआ है टोटल। बताइए, मुझे पता चल जाएगा ना मेरे इंडिया में कितना टोटल प्रोडक्शन हुआ है। ऐसे ही अगर मेरी यहां पर एक स्टील फैक्ट्री है, मैं वहां पर स्टील का प्रोडक्शन करता हूं और मैं पूरे इंडिया में जितनी भी स्टील की फैक्ट्री है सबके प्रोडक्शन को ऐड कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा कि भाई मेरे इंडिया में कितना प्रोडक्शन हुआ और मुझे वहां से कितनी इनकम मिली है। ठीक है, तो यही कहता है हमारा gross domestic product at market price. ठीक है, तो जो भी हमारी मार्केट वैल्यू होती है, जो भी हमारी मार्केट वैल्यू होती है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की, जो कि प्रोड्यूस की जाती है आपके डोमेस्टिक टेरिटरी में, within the domestic territory of a country, ठीक है, during a year, during a year, तो हम उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं जीडीपी। क्या बोलेंगे उसको, जीडीपी एट मार्केट प्राइस। क्या बोलेंगे, जीडीपी एट मार्केट प्राइस। आगे बात समझ में, कोई दिक्कत यहां तक नहीं होना चाहिए। अब देखो यहां पर आपने बहुत अच्छे से चीजों को समझना है। सबसे पहली चीज तो यहां पर जो बात की गई वो थी आपकी क्या, ग्रॉस। ठीक है, किसकी बात थी, ग्रॉस की बात की गई। अभी ग्रॉस का मतलब क्या होता है, ग्रॉस का मतलब यहां पर होता है टोटल। ठीक है, क्या मतलब होता है यहां पर, टोटल। ठीक है, मतलब जो भी इंडिया के अंदर टोटल प्रोडक्शन हुआ है गुड्स एंड सर्विसेज का, ठीक है, उसकी बात की जा रही है। उसके बाद यहां पर अगला जो फैक्ट आपको याद रखना है वो है वहां पर मार्केट वैल्यू। ठीक है, मार्केट वैल्यू की बात की गई है, ना कि बुक वैल्यू की बात की गई है। मतलब यहां पर किसी तरह का कोई डेप्रिसिएशन को माइनस नहीं किया गया है, यहां पर किसी तरह का कोई इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस नहीं किया गया है, ना ही ऐड किया गया है। ठीक है, <coughs> तो जो भी मार्केट वैल्यू है उसकी बात यहां पर की जा रही है। अगला कॉन्सेप्ट आता है आपका डोमेस्टिक टेरिटरी का। इसका मतलब क्या होता है, डोमेस्टिक टेरिटरी का मतलब होता है भाई वो टेरिटरी जहां से हमारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन काम करते हैं, उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डोमेस्टिक टेरिटरी। जैसे अब अगर हमारे भारत के अंदर कोई भी पर्सन है, कोई भी पर्सन है जो कि कहाँ का है, यूएस का, काम कर रहा है हमारे अंदर, यहाँ पर हमारे घर में, हमारे इंडिया में, ठीक है, तो वो क्या हो गया, हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं होगा।
ठीक है, हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भाई वो कहाँ काम कर रहा है, सॉरी कहाँ का है वो, वो वहाँ का है जहाँ उसका रेजिडेंशियल स्टेटस होगा, ठीक है, वहाँ की सिटीजनशिप कहाँ की है उसकी, यूएस की है, ठीक है। और बात समझ। अब एक पर्सन है जो कि है इंडिया का, काम कर रहा है कहाँ पर, काम कर रहा है कहाँ पर, यूएस में, ठीक है। तो अब यूएस में जो काम कर रहा है, क्या वो हमारे इंडिया में इनकम लेकर आ रहा है? अभी इनकम नहीं लेकर आ रहा है, ठीक है। तो वो वहाँ की डोमेस्टिक टेरिटरी का पार्ट होगा, ठीक है, हमारे यहाँ का नहीं होगा, ठीक है। तो हमारे यहाँ का डोमेस्टिक टेरिटरी का मतलब है कि हमारे इंडिया की जो बाउंड्री है, ठीक है, उसके अंदर कोई भी जो काम कर रहा है वो क्या है, डोमेस्टिक टेरिटरी में शामिल किया जाएगा और उसकी जो इनकम होगी वो इंडिया के डोमेस्टिक टेरिटरी में शामिल की जाएगी, ठीक है। इसको हम लोग और अच्छे से समझेंगे अभी जब हम फैक्टर इनकम की बात करेंगे तब। चलो, तो ये बात आपको समझ आ गई। एक साल के अंदर अंदर जितना भी प्रोडक्शन होता है आपका, उसे क्या बोलते हैं, उसे यहाँ पर हम लोग बोलते हैं क्या, GDP at market price, gross domestic product at market price. इसी को कई बार हम लोग National Income बोल देते हैं, लेकिन अभी हमने National Income की बात यहाँ पर नहीं करनी है क्योंकि ये फॉर्मूला जो है वो थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, ठीक है। आगे बात करते हैं, अब आगे बात करते हैं gross national product at market price, ये क्या होता है, ठीक है। Gross national product at market price ये क्या होता है, तो यहाँ पर बात की जाती है जब कभी भी जीएनपी एमपी हो, जीएनपी एमपी जो हमने भी सॉरी जीडीपी एमपी, ठीक है, अगर हम इसमें net factor income from abroad शामिल कर दें तो यहाँ से हम क्या करेंगे, जीएनपी एमपी निकाल सकते हैं, ठीक है। अब डोमेस्टिक टेरिटरी का मतलब समझिएगा, देखो हमारे यहाँ पर जो लोग काम कर रहे हैं जो कि फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन बाहर के हैं, ठीक है, हम उनकी इनकम को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है, और हमारे यहाँ के जो लोग हैं हम उसकी इनकम को क्या करेंगे, यहाँ पर ऐड करेंगे, ठीक है। चलो, तो अभी हम फिलहाल इसको यहाँ पर पॉज करते हैं। अभी थोड़ा सा हम लोग समझते हैं कि भाई जो जीडीपी है इससे हम लोग किस तरह से पहुँचेंगे एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट पर, ठीक है। देखिएगा, तो अभी हमने यहाँ पर सीखा कि जीडीपी इज इक्वल्स टू होता है मार्केट वैल्यू या money value of all the final goods and services, ठीक है, money value of all the final goods and services, final goods and services produced in one year, ठीक है, इन वन ईयर। ये क्या हो गया हमारा जीडीपी एमपी, जीडीपी एमपी हो गया ये, ठीक है। अब यहाँ से अगर हम, ठीक है, एनडीपी एमपी निकालना चाहें तो क्या करेंगे बताइए, हम क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर जीडीपी एमपी से माइनस कर देंगे क्या, डेप्रिसिएशन, ठीक है, क्या माइनस कर देंगे यहाँ से, डेप्रिसिएशन। मतलब जो कुछ भी हमारे यहाँ पर कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन हुआ है उस कैपिटल गुड्स के प्रोडक्शन से, कैपिटल गुड्स के प्रोडक्शन से क्या होगा, हमारी इकोनॉमी में उतना यहाँ पर एडिशन नहीं होगा। कुछ कैपिटल गुड्स ऐसे भी होंगे जो कि यहाँ पर कैपिटल लॉस की वजह से उनकी वैल्यू को माइनस किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हमारे इकोनॉमी में फाइनल गुड्स प्रोड्यूस किए गए बहुत सारे, ठीक है, उसमें कुछ कैपिटल गुड्स थे। अभी कुछ कैपिटल गुड्स ऐसे हैं जो कि पुराने कैपिटल गुड्स को रिप्लेस कर रहे होंगे क्योंकि वहाँ पर वो उनकी जो वैल्यू है वो कम हो गई होगी या फिर उनकी टेक्नोलॉजी ऑब्सोलीट हो गई होगी, ठीक है। तो जो कुछ भी हमने यहाँ पर, यहाँ पर चीज़ों को खो दिया, ठीक है, जो हमारा कैपिटल लॉस हुआ, उस कैपिटल लॉस को हम लोग क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन। और उस डेप्रिसिएशन को हम लोग क्या करेंगे, माइनस करेंगे जीडीपी में से, तो हमको क्या मिलेगा, net domestic product at market price मिल जाएगा, ठीक है। हमारी डोमेस्टिक टेरिटरी में जितना भी प्रोडक्शन हुआ उसमें से अगर हमने डेप्रिसिएशन को माइनस करा तो हमें क्या मिला, एनडीपी एमपी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ से आपको एक चीज और अच्छे से समझ में आनी चाहिए कि भाई एनडीपी एफसी क्या होता है, ठीक है। तो ये होता है आपका एनडीपी एफसी होता है NDP MP minus net indirect taxes, ठीक है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, ठीक है। अब ये क्या है, कई बार ऐसा होता है कि हमारे इकोनॉमी में हम जो कुछ भी प्रोड्यूस करते हैं उस पर बहुत सारे टैक्सेस लग जाने के कारण उसकी वैल्यू जो है वो बढ़ जाती है, ठीक है। और कई बार ऐसा होता है कि हमारे यहाँ पर कुछ प्रोडक्ट पर गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सब्सिडी भी देती है, है ना। तो जब सब्सिडी देती है किसी प्रोडक्ट पर तो उसकी जो मार्केट वैल्यू है वो कम होगी, ठीक है, मार्केट वैल्यू जो है उसकी कम होगी किससे, फैक्टर कॉस्ट से। और कभी भी जब टैक्स लगा दिया जाएगा बहुत ज़्यादा तो वहाँ पर जो मार्केट वैल्यू है वो ज़्यादा हो जाएगी। फॉर एग्जांपल जैसे हम लोग बात करें पेट्रोल की, ठीक है, हम लोग बात करें पेट्रोल की, ठीक है, तो पेट्रोल जो है उसकी जो फैक्टर कॉस्ट है वो कम है, लेकिन जब उस पर इनडायरेक्ट टैक्सेस लग जाते हैं तो टैक्सेस लगने के कारण उसकी जो मार्केट वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अगर हमें ये पता करना हो कि भाई उसकी एग्जैक्ट वैल्यू कितनी है, कितना यहाँ पर वास्तव में प्रोडक्शन हुआ है, तो हम क्या करेंगे, हम उस पर लगने वाले जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उनको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है। और अगर किसी प्रोडक्ट पर यहाँ पर सब्सिडी दी जा रही होगी ताकि वो प्रोडक्ट आपका अच्छे से या फिर लोगों की जो जेब है उसमें आ सके या फिर वो अफोर्डेबल हो सके, तो गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट वहाँ पर सब्सिडी भी देती है, ठीक है। तो जब कभी भी हम यहाँ पर इनडायरेक्ट टैक्सेस को क्या करते हैं, माइनस करते हैं और सब्सिडीज को ऐड करते हैं, तो हम क्या देखते हैं यहाँ पर क्या निकल कर आता है, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, जिसको मैंने सीधे सीधे फॉर्मूले में लिख दिया है, ठीक है, अरे बस समझ। तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पहुँचते हैं एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट पर, net, net domestic product at factor cost पर। तो जो नेट डोमेस्टिक, ठीक है, net domestic product at FC होता है is known as domestic income, ठीक है। तो ये बात आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है कि भाई जो भी हमारा एनडीपी होता है वही क्या है, वही हमारा डोमेस्टिक इनकम की कैटेगरी में आएगा, ठीक है। तो अभी हमने क्या सीखा, अभी हमने यहाँ पर सीख लिया हमारा कि भाई जीडीपी एट मार्केट प्राइस क्या होता है, जीडीपी एट मार्केट प्राइस क्या होता है, जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट क्या होता है, ठीक है। और हमने फिर क्या सीखा, एनडीपी एट मार्केट प्राइस, ठीक है, क्या होगा, और एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट जिसको हम लोग बोलते हैं क्या है यहाँ पर, डोमेस्टिक इनकम, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट आपको और अच्छे से याद रखना चाहिए ताकि आपको कभी भी, जब कभी भी आप इस तरह के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व कर रहे हो तो आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आए, ठीक है। जैसे कभी भी कोई वैल्यू अगर आपको दी गई है ग्रॉस में, ठीक है, कभी भी कोई वैल्यू आपको दी गई है ग्रॉस में, वहाँ से आप माइनस करते हो क्या, डेप्रिसिएशन। क्या माइनस करते हो आप इसमें, डेप्रिसिएशन। तो आपको जो वैल्यू मिलेगी वो क्या होगी, वो होगी नेट। क्या होगी भाई, वो वैल्यू क्या होगी आपकी, नेट होगी। ये बात आपको अच्छे से याद रखनी है ताकि आपको जब अगले बार कभी भी फॉर्मूला ड्राइव करो तो आपका फॉर्मूला यहाँ पर अच्छे से आ सके, ठीक है। कभी भी कोई वैल्यू आपको दी गई है यहाँ पर डोमेस्टिक में, ठीक है, कोई वैल्यू आपको दी गई है डोमेस्टिक में, उसमें अगर आप ऐड कर रहे हो net factor income from abroad, net factor income from abroad, ठीक है, या फिर इसको हम लोग बोल देते हैं क्या है, एनएफआईए। क्या बोल देते हैं इसको, एनएफआईए। तो यहाँ पर हमारे लिए जो वैल्यू मिलती है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर क्या, नेशनल, ठीक है, क्या बोलते हैं इसके लिए, नेशनल बोलते हैं, ठीक है। तो इसका हम लोग आगे आने वाले टाइम में इसका बहुत अच्छे से यूज करेंगे इस फॉर्मूले का, ठीक है। देखो जब कभी भी हमारे लिए डोमेस्टिक इनकम दी गई हो, ठीक है, जैसे जीडीपी दिया गया है और हमें निकालना है कि हमारे रेजिडेंट्स ने कितनी इनकम की है, तो हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, जो हमारे यहाँ के रेजिडेंट्स हैं वो कितना इनकम कर रहे हैं और दूसरे देशों के जो रेजिडेंट्स हैं वो कितना इनकम कर रहे हैं। कैसे, हमारे यहाँ से जो इनकम चली गई, जो इनकम चली गई, ठीक है, जो फैक्टर सर्विसेज दे रहे थे फॉरेन के लोग, वो अपनी इनकम को ले जाएँगे, तो हम क्या करेंगे, अपनी इनकम से माइनस कर देंगे। और जो हमारे रेजिडेंट्स हैं, ठीक है, हमारे जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, बाहर काम कर रहे हैं, अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, तो उसकी इनकम को हम यहाँ पर ऐड करेंगे और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं net factor income from abroad, ठीक है। तो डोमेस्टिक पे, डोमेस्टिक से हमें कहाँ जाना हो, नेशनल पे जाना हो, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर एनएफआईए को ऐड करते हैं, ठीक है। नेट पर जाना हो तो हम ग्रॉस से डेप्रिसिएशन को माइनस करते हैं। इतनी बात आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए अपने एग्जामिनेशन के लिए, ताकि आप अच्छे से फॉर्मूले को ड्राइव कर सकें, ठीक है। दूसरी बात कर लेते हैं, अगर आपके लिए कभी भी फैक्टर कॉस्ट पर जाना है, ठीक है, आपके लिए कभी भी फैक्टर कॉस्ट पर जाना है तो आप क्या करेंगे, भाई सीधी सी बात है, फैक्टर कॉस्ट पर जाने के लिए आप क्या करेंगे, ठीक है, मार्केट प्राइस से इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस करेंगे, ठीक है, इनडायरेक्ट टैक्सेस को आप क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, और सब्सिडीज को क्या करेंगे आप लोग यहाँ पर ऐड कर देंगे, ठीक है, सब्सिडीज को आप लोग यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो ये आपका एक नया फॉर्मूला बन जाता है फैक्टर कॉस्ट पे जाने के लिए, या फिर आप सीधे सीधे इसको लिख सकते हो market price minus net indirect taxes, market price minus net indirect taxes, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने आज बहुत अच्छे से समझ ली हैं। अगली क्लास जो होगी उसमें हम लोग कुछ और बात करेंगे, जो कुछ बेसिक Aggregates जो बच गए हैं उनको आगे कवर करेंगे। तो अभी तक हमने क्या सीखा है, ठीक है, उसको हम लोग फटाफट समझ लेते हैं।
ठीक है, तो आज हमने सीखा क्या होते हैं भाई सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। ठीक है, क्या होता है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हमने आज सीखा कि भाई फाइनल गुड्स क्या होते हैं, फाइनल गुड्स क्या होते हैं। ठीक है, और इस सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में कैसे इनकम जनरेट होती है वो हमने समझ लिया। ठीक है, और फाइनल गुड्स में हमने इसका सीखा भाई कंज्यूमर गुड्स क्या होते हैं। ठीक है, कंज्यूमर गुड्स क्या होते हैं, और उसके बाद हमने क्या बात की यहाँ पर कैपिटल गुड्स क्या होते हैं। बहुत अच्छे से दोनों चीज़ों को हमने यहाँ पर समझ लिया। और उसके बाद हमने समझा basic aggregates of national income. ठीक है, तो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में आपको याद रखना है कि भाई दो ही सेक्टर प्रेजेंट होते हैं आपके इकोनॉमी में, पहला होता है फर्म्स और दूसरा क्या होता है हाउस होल्ड। दूसरा क्या होता है भाई, हाउस होल्ड होता है। ठीक है, तो ये जो आपके फर्म है और जो हाउस होल्ड है इन्हीं के बीच में ट्रांजेक्शन्स आपको देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो जो हाउस होल्ड है वो क्या देता है, वो यहाँ पर देता है फैक्टर सर्विसेज। क्या देता है भाई, फैक्टर सर्विसेज देता है। बदले में यहाँ पर क्या मिलता है, यहाँ पर गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होता है। क्या होता है भाई, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन आपको देखने को मिलता है। किसके द्वारा, यहाँ पर फर्म्स के द्वारा। अभी जो फर्म्स हैं वो क्या देते हैं भाई, वो देते हैं यहाँ पर फैक्टर पेमेंट। क्या देते हैं, फैक्टर पेमेंट देते हैं। किसके लिए, हाउस होल्ड के लिए। ठीक है, जो भी यहाँ पर फैक्टर सर्विसेज दी हैं इन लोगों ने। अब इसी रुपए को क्या होता है, इसी रुपए को यहाँ पर खर्च कर देते हैं कौन, ये जो लोग हैं हमारी इकोनॉमी में, किसके फॉर्म में, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के फॉर्म में। ठीक है, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर के फॉर्म में। ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। अब इससे एक बात तो बिल्कुल तय हो जाती है कि भाई जो भी यहाँ पर कंजम्पशन एक्सपेंडिचर हो रहा है वो इक्वल होगा किसके, फैक्टर पेमेंट्स के। ठीक है, factor payments by the firm is equals to consumption expenditure by the household. ठीक है, और जो फैक्टर सर्विसेज दी हैं हमारे यहाँ पर हमारे लोगों ने, ये इक्वल होंगे किसके, गुड्स एंड सर्विसेज के जो प्रोड्यूस की गई है इस फर्म के द्वारा। ठीक है, तो ये चीज़ें हमने अच्छे से जान ली। तो अगली क्लास जो हमारी रहने वाली है उसमें हम लोग काम करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट अलग दूसरे Aggregates पर। तब तक के लिए आपको क्या पढ़ना है, अपनी एनसीईआरटी जो है उसको आप पढ़िए बहुत अच्छे से, जो भी उसमें Aggregates दिए गए उनको पढ़िए। ठीक है, सबसे पहली बात तो। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो आपके बचे हुए हैं उनको पढ़िए। उसके बाद आपका जो मॉडल पेपर्स हैं, ठीक है, जो आपके मॉडल पेपर्स हैं उनको भी एक बार देखिए ध्यान से, ताकि आप लोग जितना भी काम करें वो ये ध्यान में रखते हुए करें कि हमारे एग्जामिनेशन का क्या पैटर्न है, क्या हमारा एग्जाम डिमांड करता है। ठीक है, चलिए तो हमने तीनों चीज़ें आज कवर कर ली, circular flow of income, circular flow के टाइप्स क्या क्या होते हैं, रियल फ्लो क्या होता है और हमारा यहाँ पर नॉमिनल फ्लो क्या होता है। ठीक है, हम्म। फिर basic aggregates of national income हमने कुछ आज पढ़ लिए हैं, अगले क्लास में फी हम लोग पढ़ लेंगे जो बच गया है वो, और उसके बाद हम लोग समझ लेंगे कि national income को हम लोग कैसे ड्राइव करते हैं। ठीक है, तो आई होप आपने लेक्चर को एंजॉय किया होगा, बहुत मजा आया होगा आपके लिए। ठीक है, थोड़ा सा Economics कठिन है, लेकिन इतना भी कठिन नहीं है कि आप उसको ना पढ़ पाओ। हम्म, तो तब तक इस लेक्चर को पढ़िए, नोट्स बनाइए, एनसीईआरटी को पढ़िए और साथ-साथ में जो पुराने लेक्चर्स हैं उनको भी जाके देखिए, क्योंकि अगर वो नहीं देखें तो फिर आपको ये आज के लेक्चर्स में इतने समझ आपको डेवलप नहीं होगी। ठीक है, और उसके बाद हम लोग समझ पाएंगे कि क्या होता है national income और हम इसको आगे इसके मेथड्स कौन-कौन से होते हैं जिससे हम national income को फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, तब तक के लिए all the best, thank you for joining the session. फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।